Welcome to my channel. दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि कच्चे पपीते को हम केवल एक दिन में किस तरह से पकाएँ। तो जब भी बाज़ार से फल खरीदें दोस्तों, बहुत ज़्यादा पका हुआ फल कभी ना खरीदें, क्योंकि ज़्यादातर बाज़ार में, फ्रूट मार्केट में फलों को केमिकल डालकर पकाया जाता है। केमिकल से पके हुए जो फल होते हैं, खाने में स्वाद में भी अच्छे नहीं लगते हैं, साथ ही साथ हमारे हेल्थ के लिए भी अच्छे नहीं होते हैं, क्योंकि सभी केमिकल का कुछ ना कुछ असर तो हमारे शरीर पर जाता है। तो जब भी फल खरीदें, थोड़े से कच्चे खरीदें, थोड़े से कड़क खरीदें, ताकि हम इसे चाहें तो घर पर भी पका सकते हैं। तो पपीते को घर में पकाने का बहुत अच्छा तरीका बता रही हूँ दोस्तों। इसी तरह से आप चीकू को पका सकते हैं, इसी तरह से आप केले को भी पका सकते हैं, क्योंकि आप देखिएगा दोस्तों, केले को भी कार्बाइड डालकर पकाया जाता है, जो कि बहुत नुकसान करता है। इसलिए हमेशा कोशिश करें थोड़े कच्चे फल लाएं और घर पर ही पका लें। घर पर अगर आपको जल्दी है कि सिर्फ 10 से 12 घंटे में ही ये फल पक जाए, तो आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर लेना है न्यूज़पेपर। न्यूज़पेपर ज़्यादातर हम सभी के घर पर रहता है, बस आपको न्यूज़पेपर में पपीते को लपेट कर रख देना है। इसी तरह से आप चीकू यदि लाए हैं, चीकू बहुत हार्ड है, कड़ा है दोस्तों, और उसे आपको बस 10-12 घंटे में ही पकाना है। तो एक एक चीकू को लें या पूरे चीकू को एक साथ रखें, न्यूज़पेपर में लपेट दें। आप देखेंगे अगर ये काम आप रात को करेंगे ना, तो सुबह उठकर आप देखेंगे सारे चीकू आपके पक जाएंगे। तो मैं हमेशा पपीते को बिल्कुल इसी तरह से पकाती हूँ। थोड़ा कच्चा पपीता ही मैं मार्केट से लेकर आती हूँ, ताकि इसमें कोई भी केमिकल का हमें डर ना रहे। आजकल इसीलिए तो बीमारियाँ बढ़ रही हैं दोस्तों, केमिकल वाली सब्ज़ी, केमिकल वाले जो फर्टिलाइज़र पौधों में डाले जाते हैं, सब्जियों में, फलों में डाले जाते हैं, उन्हीं का साइड इफ़ेक्ट होता है हमारे शरीर पर। तो फल को पकाने का बहुत ही अच्छा तरीका है। आप इस तरह से सीताफल भी पका सकते हैं। सीताफल को भी आप लपेटेंगे ना इस तरह से कागज़ पे, आप देखेंगे दूसरे दिन सुबह वह पक जाएगा। तो अब आप देख सकते हैं दोस्तों, रात को मैंने लपेट के इस अलमारी के ऊपर रख दिया था। अब दूसरे दिन सुबह की शूटिंग है, मुश्किल से 10 से 12 घंटे का टाइम बीता है, और अब आपको ये कागज़ को खोलकर दिखाती हूँ कि पका है या नहीं। यदि आपको लगता है थोड़ा कच्चा है तो आप एक बार और इसे पका सकते हैं। तो ये देखिए पपीता करीब करीब पूरा पक चुका है, ये देखिए। और बहुत से लोग थोड़ा ज़्यादा पका हुआ यदि पपीता पसंद करते हैं खाना दोस्तों, तो एक बार आप इसे और रख दें, मतलब 10-12 घंटे के लिए आप इसे फिर से पेपर में लपेट कर रख सकते हैं। तो एक बार चेक करना भी ज़रूरी है, क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं लगता है यदि हम न्यूज़पेपर में लपेट कर रख देते हैं। न्यूज़पेपर की जो गर्माहट है और इससे फल हमारे जल्दी पक जाते हैं। तो मुझे थोड़ा सा कच्चा लगा, इसलिए मैंने वापस इसे रख दिया। अभी ठंड का मौसम है दोस्तों, तो पूरा एक दिन का टाइम लग जाता है फल को पकने में। गर्मी के मौसम में ये 24 घंटे में पक जाता है। अब आप देख सकते हैं पूरा पपीता पक चुका है, इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। अभी मैं आपको इस पपीते को काट कर भी दिखाती हूँ कि कितना यह पका हुआ है। बाज़ार से मैं बिल्कुल कड़क लेकर आई थी, हरा कच्चा केला था, कच्चा पपीता था, और अभी आप देख सकते हैं कि ये अच्छी तरह से पकने आ गया है।
तो चलिए बस अब इसे हम काट कर देखते हैं। तो फलों को पकाने का बहुत बढ़िया तरीका है। आप फलों को न्यूज़पेपर में लपेटें, कार्डबोर्ड बॉक्स हो, जैसे आजकल तो बहुत सारे सामान आते हैं ऑनलाइन, तो सभी के यहाँ कार्डबोर्ड बॉक्स होता है, उसमें लपेट कर रख दें आप, उसके अंदर डाल दें, किसी भी अंधेरी जगह में रख दें, गर्म जगह में रख दें, आप देखेंगे फल तुरंत ही पक जाते हैं। आप केले को भी ऐसे ही पका सकते हैं, बहुत जल्दी केला पकता है। तो क्यों हम केमिकल से पके हुए फलों का सेवन करें दोस्तों? बहुत सी बीमारियों का डर रहता है और इस कोशिश करें कि हम हेल्दी चीज़ें ही खाएं और बिना केमिकल के, बिना किसी केमिकल फर्टिलाइज़र का छिड़काव किए हुए जो फल सब्जियां आते हैं दोस्तों, उन्हीं का ही हम प्रयोग करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब आपको पपीता काट के दिखा रही हूँ। देख दोस्तों, आप देख सकते हैं बिल्कुल सही ढंग से पका हुआ है। बहुत ज़्यादा पका हुआ फल भी हमें नहीं खाना चाहिए क्योंकि वह ख़राब होने लगता है, सड़ने लगता है और वह फ़ायदे के जगह हमारे शरीर को नुकसान करने लगता है। और बस ऐसा ही पका होना चाहिए। ये देखिए आपको काट कर दिखा रही हूँ। तो मतलब मैंने कच्चे पपीते को 24 घंटे के अंदर आपको पका कर दिखा दिया है। अभी ठंड का मौसम है, गर्मी में तो दोस्तों 12 घंटे काफ़ी होते हैं फलों को पकने, क्योंकि गर्माहट रहती है, गर्मी रहती है। ठंड में थोड़ा सा टाइम लग ही जाता है। और इस तरह से हम खुद भी सुरक्षित रह सकते हैं, अपने परिवार को भी सुरक्षित रख सकते हैं बिना किसी केमिकल वाले जो चीज़ें होती हैं जो फलों को पकाने के लिए आती हैं, उनके बिना ही हमने फल को पकाया है। तो इसी तरह से मैं चीकू, पपीता भी पकाती हूँ, केला भी पकाती हूँ, सीताफल भी मार्केट में आ रहे हैं, तो हमेशा थोड़े कच्चे फल ही बाज़ार से ख़रीदें और घर पर ही पकाएं उसे दोस्तों। और ज़रूरत से ज़्यादा हमें कोई भी पका हुआ फल नहीं खाना चाहिए। पका हुआ फल जल्दी ही गलने लगता है और उस फल को खाने से इन्फेक्शन का डर ज़्यादा रहता है, इसलिए इस बात का ध्यान रखें। तो ये देखिए बहुत बढ़िया तरीका है, पपीता पक कर बिल्कुल तैयार है दोस्तों। तो इन्फॉर्मेशन कैसी लगी? यदि इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रूर दें। साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। कमेंट ज़रूर करिएगा दोस्तों वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching my video.